मुझे उम्मीद है कि आपने class 1 2 digit into 1 digit का अभ्यास अच्छी तरह से किया होगा। आज हम यहाँ पर 3 डिजिट इंटू 1 डिजिट सीखेंगे। जैसे सम है हमारा 826 मल्टीप्लाई 2, तो इसमें स्टेप 1 होगा। स्टेप 1 हम Class 1 का लेंगे। सबसे पहले हम लेंगे 82, जो फर्स्ट 2 डिजिट हैं उसको हमने 2 से मल्टीप्लाई करना है। तो इसको हम वही Class 1 वाले मेथड से करेंगे। एट टू ज़ा सिक्सटीन, फिर ज़ीरो लगा देंगे वन सिक्सटी, फिर टू टू ज़ा फोर, वन सिक्सटी फोर। स्टेप 2, इसके पीछे हम ज़ीरो लगा देंगे। स्टेप 3, जो डिजिट बच गया हमारा 6 मल्टीप्लाई 2, इसको मल्टीप्लाई करेंगे 12। स्टेप 4, 1640 प्लस 12, हमारा आंसर आ गया 1652। 1652 हमारा आंसर आ गया। इस सब में आपने देखा कि Class 1 का मेथड यूज़ हो रहा है, इसलिए आपको Class 1 का अभ्यास ज़्यादा से ज़्यादा करना चाहिए। हर क्लास का अभ्यास आप अच्छी तरह से करेंगे, करें, क्योंकि आप सब में क्योंकि ये सब आपस में इंटरलिंक हैं। अगर आपने Class 1 की वीडियो नहीं देखी तो पहले उस वीडियो को देख लें। अब हम दूसरा सम करते हैं। 637 इंटू 3, स्टेप 1, 63 को हमने 3 से मल्टीप्लाई करना है। इसमें हम Class 1 का मेथड लगाएंगे। सिक्स थ्री ज़ा एटीन, फिर ज़ीरो लगा देंगे वन एट्टी, थ्री थ्री ज़ा नाइन, वन एट्टी ऐड नाइन, वन एट्टी नाइन। उसके बाद हम ज़ीरो लगा देंगे। फिर लास्ट में हमारे पास क्या है, सेवन थ्री ज़ा ट्वेंटी वन। अब हम इसको ऐड करेंगे, nine plus two eleven, one nine one one हमारा आंसर आ गया। Six thirty seven multiply three, one nine one one हमारा आंसर आ गया। एक और सम कर लेते हैं हम लोग, जैसे 952 मल्टीप्लाई 9, फिर नाइन नाइन्टी फाइव सबसे स्टेप 1 है हमारा, 95 मल्टीप्लाई 9, 95 मल्टीप्लाई 9 में हम Class 1 वाला मेथड लगाएंगे।
इसका आ जाएगा 95 मल्टीप्लाई 9 हमारा आएगा 855। अब हम इसके पीछे सेकंड स्टेप हमारा जो है ज़ीरो लगा देंगे। फिर उसके बाद हमारे पास क्या रह गया, टू नाइन ज़ा एटीन, तो हम इसको टू नाइन ज़ा एटीन, अब हम इन दोनों को ऐड कर देंगे, हमारा आंसर आ गया 8568। 952 मल्टीप्लाई 9 का आंसर आया 8568। एक और सम करते हैं डेसिमल वाला, 2.84 मल्टीप्लाई 0.6। सबसे पहले हम डेसिमल को हटा दिया तो ये हमारा क्या बन गया, 284 मल्टीप्लाई, यहाँ पर हम ज़ीरो डेसिमल को हटा देंगे, ये बन जाएगा 6। इसको पहले हम सिंपल तरीके से हम मल्टीप्लाई करेंगे। पहले 28 मल्टीप्लाई 6 हमारे पास आया सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व, ज़ीरो लगा दिया हमने 120 और एट सिक्स ज़ा forty eight, one twenty eight forty eight one sixty eight. फिर हम इसके बाद हम ज़ीरो लगा देंगे। फिर नेक्स्ट स्टेप है फोर सिक्स ज़ा ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी फोर कर दिया। फिर नेक्स्ट स्टेप हम इनको ऐड कर देंगे, eight plus two ten, zero one carry हो गया सेवन वन सेवन ज़ीरो फोर। तो टू एट्टी फोर मल्टीप्लाई सिक्स हमारा आंसर आया वन सेवन ज़ीरो फोर। अब हमने डेसिमल लगाना है। अब यहाँ पर डेसिमल के बाद 2 डिजिट हैं और, अ, राइट साइड डेसिमल के बाद 1 डिजिट है। 2 प्लस 1 कितने हो गए, 3। तो हम पीछे से 3 डिजिट छोड़कर डेसिमल लगा देंगे, 1 2 3, ये हमने डेसिमल लगा दिया। मुझे उम्मीद है कि आपको ये मेथड समझ आ गया होगा। आप ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करें, क्योंकि practice makes a man perfect. आपको इतनी प्रैक्टिस करनी है कि आप सम्स मेंटली कर सकें। अगर आपको डिटेल में जानकारी चाहिए तो आप हमारी वेबसाइट को विज़िट कर सकते हैं। हमारी वेबसाइट का नाम है W W W dot versatile abacus P K L dot com. यहाँ पर आपको प्रैक्टिस के लिए सम्स भी मिल जाएंगे। थैंक यू, जय हिंद।